नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में। आज हम बात करेंगे Clausius Statement के बारे में। इससे पहले हमने केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट के बारे में जाना था। जो Clausius Statement है वो हमें क्या बताती है, it is impossible to construct a device. इस तरह का डिवाइस बनाना इम्पॉसिबल है, यानी कि नामुमकिन है, जो कि वर्क करे एक साइक्लिक प्रोसेस में। जैसे एक पॉइंट से मान लेते हैं ये एक पॉइंट है, ये दूसरा पॉइंट है, एक से दो पे जाना इस तरह से, और दो से फिर से एक पर आना, इस तरह से साइक्लिक जो प्रोसेस है इस तरह से काम करे, जहाँ से चले वहीं पर आ जाए काम करके, और ट्रांसफ़र एनर्जी करे in the form of heat from lower temperature body to higher temperature body. तो ये कहते हैं कि इस तरह का डिवाइस बनाना इम्पॉसिबल है जो साइक्लिक प्रोसेस के अंदर काम करे और जो हीट है उसको लोअर टेम्परेचर बॉडी से, यानी कि अगर हम लोअर टेम्परेचर बॉडी की बात करें उसको क्या बोलते हैं, सिंक बोलते हैं, और हायर टेम्परेचर बॉडी को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं सोर्स। यानी कि सिंक से सोर्स की तरफ एनर्जी का ट्रांसफ़र हम कर सकें, तो इस तरह का डिवाइस बनाना मुश्किल है। अगर इस स्टेटमेंट को हम समझें तो यहाँ पर मान लेते हैं एक सोर्स मान लेते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर लिख देते हैं ये क्या है हमारे पास, ये सोर्स है जो कि होगा हाई टेम्परेचर पर, ये हमें पता है। और यहाँ पर मान लेते हैं कि हमारे पास सिंक है, सिंक कहाँ पर होता है, लोअर टेम्परेचर पर, तो ये हमने ले लिया सिंक जो कि है लोअर टेम्परेचर पर, ये सिंक। अब इनके बीच में अगर हम कोई एक डिवाइस लगा दें, अब हीट के लिए लगाना है तो हम यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे, हीट पंप का। तो यानी कि जो सिंक से लेकर सोर्स तक हीट को सप्लाई कर दे, जैसे मान लीजिए यहाँ क्यू लिया, यहाँ पर भी ये पूरी की पूरी जो है हीट को सप्लाई कर दे। इस तरह का डिवाइस बनाना बहुत मुश्किल है कि अपने आप ही यहाँ से लोअर टेम्परेचर से उठाकर हीट को वो हाई टेम्परेचर पर ले जाए। यहाँ पर हमने किसी भी तरह का कोई वर्क डन नहीं किया, बाहर से कोई वर्क डन नहीं किया, यानी कि ये डिवाइस लगा दिया जो कि यहाँ से यहाँ अपने आप लोअर टेम्परेचर से हाई टेम्परेचर पर हीट को भेज रहा है। तो Clausius कहते हैं कि ये बनाना इस तरह का डिवाइस मुश्किल है, इम्पॉसिबल है। और इसी तरह से अगर हम बात करें दूसरी स्टेटमेंट की, it is impossible to transfer of energy in the form of heat from a body at lower temperature, यानी कि जो सिंक हो गया, to a body at higher temperature without doing any external work.
लेकिन ये कहते हैं कि ऐसा किया जा सकता है, मान लेते हैं कि यहाँ पर ये सोर्स ले लें और यहाँ पर हमारे पास क्या था, हीट पंप था, यहाँ पर हीट पंप था और नीचे क्या था, सिंक था। तो यहाँ पर ये सिंक हो गया। अब यहाँ पर ये जो क्यू हीट है इसको ऊपर पहुँचाया जा सकता है, लेकिन इसके लिए हमें कुछ वर्क करना पड़ेगा, कुछ वर्क डन करना पड़ेगा। यानी कि यहाँ पर जो आएगा ऊपर, यानी कि इस हीट पंप क्या करेगा, क्यू प्लस डब्ल्यू जो है एक तरह से ऊपर की तरफ जाएगा, क्योंकि हम वर्क जो है बाहर से ऐड करेंगे इसमें। तो कहते हैं कि अगर हम वर्क डन नहीं करते फिर तो ये डिवाइस बनाना मुश्किल है। एक ही है स्टेटमेंट ये, बस हमने थोड़ी और आसानी से समझा इसको कि इस तरह का इम्पॉसिबल है ट्रांसफ़र ऑफ एनर्जी करना लोअर बॉडी से हायर बॉडी की तरफ अगर हीट की फॉर्म में ले रहे हैं without doing any external work, यानी कि हमें कुछ ना कुछ वर्क डन तो करना पड़ेगा। अब यहाँ पर हमने दो स्टेटमेंट देखी हैं, एक Clausius की देखी है ये वाली, यहाँ पर तो वर्क डन हमें करना पड़ रहा है, और इसी तरह से जो दूसरी स्टेटमेंट देखी थी यहाँ पर एक इस तरह का डिवाइस है जहाँ पर हमने एक डिवाइस लगाया कि अपने आप वो उसको ऊपर भेज देगा, ऐसा नहीं हो सकता, तो हमें कुछ ना कुछ वर्क डन यहाँ पर करना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू Clausius Statement. अब यहाँ पर जो केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट थी और Clausius Statement थी, हमें अलग लगती हैं लेकिन ये है नहीं। ये हम नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे कि अगर एक स्टेटमेंट भी गलत साबित होती है कहीं पर भी तो दूसरी भी ऑटोमेटिकली वहाँ पर गलत साबित हो जाती है, तो नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे। अभी हमने समझा कि जो Clausius Statement है वो होती क्या है। तो thank you video देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।